Hello everyone, welcome to school diaries. आज करते हैं क्लास वन के E V S की पढ़ाई। सो, इस वीडियो में हम करेंगे lesson number seven, my house. So so, ये है आपका lesson number seven, my house. तो my house मतलब मेरा घर, ठीक है। हम यहाँ पर अपने घर के बारे में पढ़ेंगे। इम्पॉर्टेंस ऑफ हाउस, हमारे लिए घर क्यों ज़रूरत है। Then types of houses, कितने तरह के घर होते हैं, एक घर में कितने कमरे होते हैं, उन कमरों के नाम क्या हैं, और एक आइडियल हाउस, एक आइडियल हाउस मतलब एक अच्छा हाउस कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम आज के इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो चलिए अब चैप्टर को रीड करना स्टार्ट करते हैं। A house is one of the basic needs of our life. एक घर हमारे लिए जो है बेसिक नीड है, मतलब एक घर का होना हमारी सबसे बड़ी ज़रूरत है और सबसे ज़रूरी है, ठीक है। We need a house. घर हमारे लिए किस लिए ज़रूरत है? टू लिव इन, रहने के लिए। To keep our belongings in, belongings मतलब हमारी चीज़ें, ठीक है। तो हमारे सामान, हमारी चीज़ें जो हमारी अपनी होती है ना, वो सब चीज़ों को रखने के लिए। टू प्रोटेक्ट our self, हमें बचाता है घर, किससे? फ्रॉम हीट, गर्मी से, कोल्ड सर्दी से, रेन बारिश से, और बैड वेदर मतलब बुरे मौसम से। तो इन सभी चीज़ों से हमें जो है एक घर बचाता है। इसके अलावा to protect our self from dust, धूल मिट्टी, वाइल्ड एनिमल जो जंगली जानवर होते हैं, और थीव्स मतलब चोरों से, गुंडों से, है ना, जो जो हमें तंग करने आते हैं, हमें सताने आते हैं, उन सभी से हमें जो है घर बचाता है। तो घर का होना देखा कितना ज़रूरी है। तो अब देखते हैं टाइप्स ऑफ हाउसेस। अब घर भी देखिए कितने तरह के होते हैं। सो, दो तरह के घर होते हैं, एक है कच्चा हाउस और दूसरा है पक्का हाउस। तो क्या मतलब, दो हाउसेस है ना, कच्चा हाउस और पक्का हाउस। तो कच्चा हाउस मतलब जो कच्चा है, ऐसे याद रखिए, जो कच्चा है, जो मजबूत नहीं है, which is not strong, जो स्ट्रांग नहीं है। पर पक्का हाउस मतलब जो बहुत पक्का है और स्ट्रांग है, मजबूत है, जो आसानी से नहीं टूट सकता, ठीक है। ऐसे दो तरह के घर होते हैं। सो कच्चा हाउस क्या होता है, देखिए, अ कच्चा house is found in villages, ये गाँव में पाए जाते हैं। It is made up of, ये किससे बनता है, देखिए, मड मिट्टी से, स्टोन पत्थर से, बैम्बूज जो बांस की लकड़ियाँ होती है ना जंगल में उससे, एंड स्ट्रॉ जो सूखी घास होती है जैसे आप यहाँ पर छत पे देख सकते हैं, और ड्राई लीव्स मतलब सूखे पत्ते, इन सारी चीज़ों से बनते हैं कच्चा हाउस, ठीक है। जैसे कि ये झोपड़ी आप देख रहे हैं ना पिक्चर में, इनको हम कच्चा हाउस बोलेंगे, जो एक मजबूत बिल्डिंग नहीं होती। Then कच्चा house is not very strong, ये जो है बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं होते। It breaks down easily in heavy rains.
And it needs regular repairs too. तो क्या होता है कच्चा हाउस, देखिए वो बहुत ही आसानी से टूट सकता है अगर हेवी रेन हो, मतलब बहुत ज़ोर की बारिश हो ना, बहुत टाइम तक ज़ोर से बारिश हो तो ये आराम से टूट भी सकते हैं जो कच्चे हाउस होते हैं। और उसको जो है ना रेगुलर रिपेयर भी करना पड़ता है, मतलब बार बार उसको ठीक करते रहना पड़ता है, क्योंकि घास है वो उड़ जाएगी है ना, या फिर कुछ लकड़ी है वो टूट जाएगी, तो कुछ भी हो सकता है। तो ये हाउस जो है स्ट्रॉन्ग नहीं होते, उन्हें हमेशा रिपेयर करते रहना पड़ता है। Then कच्चा house is also called huts. Huts मतलब झोपड़ी, ठीक है, झोपड़ी एक एग्जाम्पल है कच्चा हाउस का। अब यहाँ पे देखिए पूछा है what is the other name of कच्चा हाउसेस, दूसरा नाम क्या है कच्चा हाउसेस का, हम लिख सकते हैं हट, ठीक है। Then why are कच्चा house build in villages but not in cities. तो कच्चा हाउस जो है गाँव में क्यों पाए जाते हैं, शहरों में क्यों नहीं पाए जाते? क्योंकि कच्चा हाउसेस ना नेचुरल चीज़ों से बनाए जाते हैं, ये आसानी से बन सकते हैं, तो वो कोई कहीं पर भी लोग बना सकते हैं गांव में, क्योंकि ये सारी चीज़ें गांव में आराम से मिल जाती है, वुड, लकड़ी, स्ट्रॉ, घास वगैरह, है ना। तो इसीलिए कच्चा हाउसेस जो है ज़्यादातर गाँव में बनते हैं और वहाँ पर लोग आराम से बनाकर रहते हैं। अब नेक्स्ट घर के बारे में हम पढ़ेंगे जो कि है पक्का हाउस, जो कि मजबूत होता है, स्ट्रांग होता है। अब पक्का house is built in towns and cities. पक्का हाउस कहाँ पर बनते हैं? देखिए टाउन्स और सिटीज़, मतलब शहरों में बनते हैं, नगरों में बनते हैं। It is made up of, किससे बनता है वो? ब्रिक्स, जो ईंट होती है, सीमेंट, सीमेंट आपको पता है ना, जिससे ईंट को चिपका चिपका कर बनाते हैं, जो सीमेंट नहीं लगाते। Then iron rods, जो लोहे के खंबे होते हैं या फिर और कोई मेटल्स के जो हम यूज़ करते हैं बिल्डिंग बनाने के लिए। Then concrete, यानी स्टोन्स के छोटे छोटे पीसेस जैसे होते हैं, ठीक है, ये सब घर बनाने के लिए बिल्डिंग बनाते टाइम वो यूज़ करते हैं। Then would, जो लकड़ी है, टाइल्स जो जो फर्श पे चिपकाते हैं ना टाइल्स वो, then marbles वो भी हम लगाते हैं, then granite, ये सारे टाइप ऑफ अलग अलग तरह के पत्थर हैं, स्टोन्स हैं, ठीक है, जिससे जो है बिल्डिंग्स बनाई जाती है, उनमें काम आते हैं। Then it is a strong house, ये बहुत ही मजबूत होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, which does not require regular repairs, और ये इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं इनको बार बार रिपेयर करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, क्योंकि पक्का हाउस इतनी आसानी से गिरते नहीं, टूटते नहीं, ठीक है। तो ये हुए पक्का हाउस। अब उसके एग्जाम्पल्स आप देखिए, यहाँ पे पिक्चर में भी देखिए, जो फ्लैट्स होते हैं, अपार्टमेंट्स होते हैं, जो आप सबके घर हैं, वो सब पक्का हाउस है, ठीक है, जिसमें हम सब रहते हैं। Then flats and apartments, अब इसके एग्जाम्पल्स दे रहे हैं पक्का हाउस के, ठीक है, कि एक है फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स और दूसरा है बंगलोज, ठीक है। तो अब हम ये देखते हैं, देखिए फ्लैट एंड अपार्टमेंट में they are similar types of houses in a tall building. तो फ्लैट एंड अपार्टमेंट क्या होता है, इस तरीके से जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक ही जैसे घर होते हैं लेकिन पूरी ऊंची बिल्डिंग होती है, मतलब हर एक घर एक जैसा होता है दिखने में, ठीक है। तो ये है flat flats and apartments. There is usually an elevator to go to the higher floors, और उसमें लिफ्ट होती है, मतलब जिससे कि हम आसानी से ऊपर नीचे जा सकते हैं। लिफ्ट पता है ना आपको, हाँ वही, क्योंकि इतनी ऊंची मंजिल को चढ़ना उतरना मुश्किल है, इसलिए ज़रूर लिफ्ट होते हैं ऐसी बिल्डिंग्स में।
जिससे कि हम वहाँ पर जा सकते हैं। Then next है बंगलो। बंगलो क्या होता है? जो बड़े बड़े घर होते हैं, जैसे कि बहुत अमीर अमीर लोग होते हैं ना, जो बहुत रिच पीपल होते हैं, वो अपना बड़ा बड़ा घर बनाते हैं, बंगला बनाते हैं, ठीक है। तो वही है bungalow. They are large single और डबल स्टोरीड हाउसेस। तो ये जो है बहुत ही बड़े होते हैं, लार्ज मतलब बड़े होते हैं। वो सिंगल भी हो सकता है यानी एक मंजिल भी हो सकती है, या फिर डबल स्टोरीड भी हो सकती है, यानी एक के ऊपर एक, दो मंजिलों के घर होते हैं ना, तब हम उसे डबल स्टोरीड बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसे भी हो सकते हैं बंगले। Then there is usually a big garden and lawn in the front. और ज़्यादातर ना ऐसे बंगला के बंगला के सामने क्या होता है, बहुत बड़ा बड़ा बहुत ही ब्यूटीफुल ग्रीन गार्डन होता है फ्रंट में। देखा है ना आपने टीवी में या फिर आपने रियल में भी देखा होगा, बड़े बड़े लोगों के बंगले होते हैं तो उनके सामने क्या होता है, लॉन होता है, बहुत ही अच्छे से वो गार्डनिंग करते हैं, सामने से बहुत अच्छे से गार्डन बिछाते हैं, है ना। तो ये सब होता है बंगलों के सामने। Mostly rich people live in bungalows. और ज़्यादातर जो अमीर लोग होते हैं वही बंगला बना पाते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं बंगला बनाने में, ठीक है। तो ये सब लोगों के बस की बात नहीं है। सो जो अमीर लोग होते हैं, जिनके पास बहुत सारे पैसे होते हैं, वो बंगले बनाते हैं और उसमें रहते हैं। Then देखिए कुछ लोग जो हैं ट्री हाउसेस में रहते हैं, फॉरेस्ट में। ये देखा है आपने ऐसे ट्री हाउसेस, ये कहाँ पर बनते हैं? देखिए ये लकड़ी से बनते हैं और वो ट्री के ऊपर बनाते हैं और वो जंगल में रहते हैं। क्यों बताइए, ये ट्री हाउस पेड़ के ऊपर क्यों बनाते हैं? ताकि उसे ताकि वो रात को भी सेफ रह सके, वो जंगली जानवरों से बच सके, है ना। अगर नीचे होंगे तो उन्हें कोई भी एनिमल आकर अटैक कर सकता है, इसलिए वो ट्री के ऊपर कुछ लोग ना जो फॉरेस्ट में रहते हैं ऐसे घर बनाकर ट्री के ऊपर घर बनाते हैं और वहाँ पर रहते हैं ताकि वो जानवरों से सेफ रहे। Then they are small wooden houses made on the branches. वो छोटे छोटे लकड़ी के घर होते हैं, वो खुद ही बनाते हैं और उसमें रहते हैं, ठीक है, जो कि पेड़ों के ऊपर बनता है। अब देखिए test your knowledge, which type of house do you live in. आपका हाउस अभी इसमें से कौन सा है आप लिखिए। आपका कच्चा हाउस है, पक्का हाउस है, फ्लैट में रहते हो, अपार्टमेंट में, बंगलों में, है ना, जैसा भी आपका घर है वो आप यहाँ पे लिखिए। How many floors are there in your house. आपके घर में कितनी फ्लोर है, यानी कितनी मंजिल कितने मंजिल वाला घर है आपका, ठीक है। तो आप यहाँ पे ये सब अपने पर्सनल डिटेल्स हैं जो आप अपना लिख सकते हो, सबका अलग अलग होगा, ठीक है। Do you have the following in your house. क्या ये सारी चीज़ें आपके घर में है? स्टेयरकेस, सीढ़ियाँ हैं जिससे आप घर के ऊपर जा सकते हो। लिफ्ट, लिफ्ट है आपके घर में। Then balcony, balcony भी आपको पता है ना, जिससे बाहर आते हैं और हमें पूरा नज़ारा देखने मिलता है वो एरिया। Then terrace, terrace मतलब जो छत होती है। तो क्या आपके घर में ये सब है? तो आप यहाँ पे टिक लगाइए और बताइए।
Then next है रूम्स इन हाउस। एक घर में कितने कमरे होते हैं, उन कमरों के नाम क्या है। A house has many rooms. एक घर में बहुत सारे कमरे होते हैं। Each room has a special use for family living in the house. और सारे कमरे का कुछ स्पेशल स्पेशल काम होता है जो फैमिली मेम्बर्स यूज़ करते हैं, जैसे कि drawing room to meet guest. Drawing room मतलब जो आपका मेन एंट्रेंस रूम होता है, हॉल होता है, है ना, जहाँ पर हम घर के अंदर घुसते हैं, उस कमरे को हम ड्राइंग रूम बोलेंगे। और वहाँ पर हम क्या करते हैं, गेस्ट को बुलाते हैं और बिठाते हैं। जब आपके घर में कोई मेहमान आते हैं आप उन्हें ड्राइंग रूम में ही बिठाते हो, है ना, सीधे अंदर तो नहीं लेके जाते, है ना। Then dining room कौन सा रूम होता है, जहाँ पर आप खाना खाते हो, टू ईट मील्स मतलब खाना खाने के लिए। बेडरूम टू स्लीप, सोने के लिए, हम सोने जाते हैं बेडरूम में। Study room to study, study करने के लिए, पढ़ने के लिए हम स्टडी रूम में जाते हैं। या फिर ऑफिस रूम हो सकता है जहाँ पर पापा मम्मी ऑफिस का काम करते हैं, ठीक है। तो ये सारे कमरों के नाम है। Then kitchen में क्या होता है, टू कुक फूड, किचन खाना बनाने के लिए होता है। Bathroom to take bath and for toilet purposes, यानी हम नहाते हैं और टॉयलेट पर्पस के लिए भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये सारे कमरों के नाम हैं जो हमें यहाँ पे पढ़ने हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है types of roofs. Types of roof, roof क्या होती है, छत। हर घर की छत होती है, लेकिन क्या सारी छत दिखने में एक जैसी होती है? नहीं, कुछ जो है ऐसे फ्लैट होती है, ओपन होती है और उसमें टरस होता है, हम जाकर टरस में खड़े होते हैं, है ना। लेकिन कुछ छत जो है ऐसी होती है स्लोपिंग। स्लोपिंग मतलब तिरछी, जो ऐसी टेढ़ी सी होती है, इसके ऊपर कोई खड़ा नहीं हो सकता। Houses built in hot places have flat roofs. वो घर जो गरम गरम जगहों पर बनाए जाते हैं, हॉट प्लेसेस मतलब जहाँ पर गर्मी ज़्यादा होती है ना, सो, वैसे प्लेसेस में ना फ्लैट रूफ्स बनाए जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है फ्लैट रूफ, ठीक है। जहाँ जहाँ पर टेरेस ओपन होती है वहाँ पर भी जाकर हम खड़े हो पाते हैं। Then houses build in places with heavy rainfall and snowfall have sloping roof. और वैसी जगह जहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है, बहुत ज़्यादा रेनफॉल होती है, बारिश होती है या स्नोफॉल यानी बर्फ़ गिरती है, ठीक है, तो ऐसी जगह पर जो है स्लोपिंग रूफ्स वाले घर हमें ज़्यादा दिखते हैं। क्यों ऐसा होता है? ताकि हमेशा बारिश आती है ना, तो फिर बारिश का पानी कलेक्ट होते रहेगा और घर ख़राब हो जाएगा। इसलिए जहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है तो ऐसे छत होते हैं ताकि बारिश का पानी उसके ऊपर रुके ना, वो आराम से चले जाए, है ना। So this helps the rain water and snow to slide down the roof easily. तो यही कहा है, इससे जो है रेन वाटर और स्नो जो बर्फ होती है वो उसके ऊपर रुकती नहीं है, वो आराम से स्लाइड डाउन हो जाती है, यानी फिसल कर नीचे गिर जाती है, ठीक है। तो ये है दो तरह के रूफ, दो तरह की छत जो हम अलग अलग घरों में देखते हैं। फ्लैट जो कि फ्लैट होता है, समतल होती है, और स्लोपिंग मतलब जो इस तरीके से बनी होती है हट की तरह, ठीक है, इस शेप में। तो ये है टाइप्स ऑफ रूफ्स। और अब हमारा लास्ट टॉपिक है एन आइडियल हाउस, एक आइडियल हाउस कैसा होना चाहिए? आइडियल मतलब एक क्या बोलते हैं, एक मॉडल हाउस, एक सबसे अच्छा घर है ना। हमें अपना घर कैसा रखना चाहिए, एक अच्छे घर के गुण क्या हैं, लक्षण क्या हैं। सो, देखते हैं। An ideal house is a house which has the following things. उसमें ये सारी चीज़ें होती है। कैसा होता है घर? नीट एंड क्लीन, जो बहुत ही साफ हो और एकदम क्लीन हो, गंदा ना हो, जिसमें सामान वामान सब अच्छे से साफ सफाई से रखा गया हो, वो होता है एक आइडियल हाउस, एक अच्छा घर। हैज़ कवर्ड ड्रेन्स, ड्रेन्स मतलब जहाँ से पानी वानी जाता है, टॉयलेट वॉशरूम का पानी या फिर जहाँ पर बर्तन धोते हैं, सिंक होते हैं, तो ये सारी जगह का जब पानी जाता है ना उसको हम ड्रेनेज बोलते हैं। तो वो सारे ड्रेनेज जो है क्लोज्ड होने चाहिए, वो ऐसे ओपन नहीं होना चाहिए। फिर क्या होता है, वहाँ पर बदबू आने लगती है और नाला बन जाता है, है ना। तो कवर्ड ड्रेन्स होने चाहिए हमारे घर में, तो पानी की कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। Then has enough greenery around it, और चारों तरफ ना अच्छी हरियाली होनी चाहिए। बहुत ही गंदगी, कचरा वचड़ा इधर उधर जमा कर रखा है, ऐसी जगह अच्छी नहीं होती, वो घर भी अच्छा नहीं होता, साफ नहीं होता। तो ग्रीनरी होनी चाहिए, यानी पेड़ पौधों से घिरा होना चाहिए, हरियाली होनी चाहिए। ग्रीनरी मतलब हरियाली। Then has dustbins to throw garbage, उस घर में डस्टबिन्स होने चाहिए, घर के बाहर भी डस्टबिन होना चाहिए ताकि कोई भी कचरा उसी में डाले, ठीक है। Then has enough doors and windows for air and sunlight, और बहुत सारे डोर्स, दरवाजे और खिड़कियां होने चाहिए ताकि एयर अच्छे से अंदर आ पाए, सनलाइट अच्छे से अंदर आ पाए, है ना। क्योंकि हवा का आना जाना घर के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उससे भी कई बीमारियां दूर हो जाती है, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमें घर बनाते समय या फिर घर को चुनते समय ध्यान देना चाहिए कि हम ऐसे ही घर में रहें जहाँ पर ये सारी चीज़ें हो। घर को हमें हमेशा ऐसे रखना चाहिए। इन सारे पॉइंट्स को आप याद रखिए, ठीक है। We should keep our house neat and clean, साफ और सुंदर रखना चाहिए ताकि हम कंफर्टेबली आराम से उसमें रह पाए। और सभी लोगों को जो है अपने household chores, household chores मतलब घर के काम शेयर करना चाहिए एक दूसरे से, एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। यानी मम्मी पापा को भी आप घर के छोटे मोटे काम में हेल्प करिए, है ना, क्योंकि सबको सबको बहुत ज़्यादा काम होता है, तो हमें प्यार से रहना है, एक दूसरे के साथ काम बांट कर मिलजुल कर रहना है। तो ये है जो सारी बातें हैं जो आपके इस चैप्टर में बताई गई है, और इसी के साथ ये चैप्टर भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब एक्सरसाइजेस देख लेते हैं। देखिए, a house does not protect us from this, तो किससे हाउस हमें नहीं बचाता? सिकनेस। सिकनेस मतलब बीमारी। सिकनेस से हमें घर नहीं बचाता, हमें एनिमल से बचाता है, धूल से बचाता है और बुरे वेदर से बचाता है, लेकिन सिकनेस ऑड है, ठीक है, तो हम यहाँ पर मार्क कर देंगे। Then next देखते हैं, we use this room to eat meals. कौन सा रूम है जो हम खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं? वो है डाइनिंग रूम, ठीक है, जहाँ पर बैठकर सब मिलकर खाना खाते हैं। किचन में खाना बनता है और डाइनिंग रूम में खाना खाया जाता है। Then it is use to build कच्चा हाउस। कच्चा हाउस बनाने के लिए ये सारी चीज़ें चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पर ऑल ऑफ this पे टिक मार देंगे क्योंकि सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। Then every house must have dash. सारे घर में क्या क्या होना चाहिए? खिड़की भी होनी चाहिए, डस्टबिन भी और ग्रीनरी भी। तो इसमें भी सारे होने चाहिए। तो यहाँ पर भी हम ऑल ऑफ this बोल देते हैं क्योंकि सब कुछ हमें चाहिए। Then we use this room to cook food. खाना बनाने के लिए कौन सा रूम यूज़ होता है? किचन, है ना, तो किचन पे मार्क कर देंगे। अब देखिए आपको मैच करना है। The work we do the rooms in our house. तो काम को उस कमरे से मैच करना है जहाँ पर ये काम होते हैं। तो स्लीपिंग कहाँ पर होता है? बेडरूम में। तो ठीक है, हम बेडरूम से मिलाएंगे। टेकिंग बाथ कहाँ पर होता है? बाथरूम में होता है, है ना, हम बाथरूम में नहाते हैं। कुकिंग फूड, हम खाना कहाँ बनाते हैं? किचन में। Then eating meals, खाना खाते कहाँ पे हैं? डाइनिंग रूम में। Then meeting guest, हम गेस्ट को कहाँ पर बैठाते हैं? ड्राइंग रूम में। तो आपको ऐसे मैच करना है। Then name the room where the following things should be kept. ये सारी चीज़ें आप अपने कौन से रूम में रखोगे, तो ये भी कंप्लीट करिए। देखिए सोफ़ा सेट कहाँ पर होता है? सोफ़ा ड्राइंग रूम में। Then dining table dining room में, बेड बेडरूम में, ओल्ड अलमीरा स्टोर रूम में। जो आपका ओल्ड अलमीरा है जो कि पुराना हो चुका है, अभी आपको यूज़ नहीं करना है उतना ज़्यादा, तो आप उसे स्टोर रूम में रख दोगे, ठीक है। Then bucket and मग कहाँ पर होता है? वॉशरूम में या फिर बाथरूम में, जो भी आप बोलते हो। Then microwave कहाँ पर होता है? किचन में। तो ऐसे आपको ये सारे कंप्लीट करने हैं। Then fill in the blanks है। देखिए complete the following sentences. A house is a place where we live, है ना, हाउस वो जगह है जहाँ पर हम रहते हैं। कच्चा houses are built in villages, है ना, कहाँ पर बनते हैं कच्चा हाउस? विलेजेस में, गाँव में बनते हैं। Houses have dash roofs in hot places. कैसे रूफ्स होते हैं, कैसी छत होती है? फ्लैट, ठीक है, तो यहाँ पे फ्लैट लिखेंगे। Then houses in place where heavy snowfall have sloping roof, मतलब जो कि स्लोप रूफ होता है, टेढ़ी छत होती है। A good house must have, एक अच्छा घर में क्या होना चाहिए? डैश अराउंड it, greenery होनी चाहिए उसके चारों तरफ। अराउंड मतलब चारों तरफ जो है ग्रीनरी होनी चाहिए, ठीक है। Then उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स हैं, वो आपको स्कूल से मिलेंगे, आपको वही करने हैं। देखिए यहाँ पे कुछ नेम्स दिए हैं, इसकी स्पेलिंग्स आप कंप्लीट करिए इस तरीके से। किचन की स्पेलिंग कंप्लीट करेंगे, then dining room, ये स्टडी रूम, ये है टेरेस, then lawn, और ये है bedroom, store room, balcony, garage, और वरांदा। तो ये तो ये वॉवल्स यूज़ करके आपको ये नेम्स फिल करने हैं, ठीक है। अब हैप्पी फेस बनाए अगर आपको सही लगता है, सैड फेस बनाए अगर वो गलत लगता है। हमें अपना घर साफ रखना चाहिए तो यहाँ पे टिक कर देते हैं। हमें डस्टबिन नहीं यूज़ करना चाहिए बोल रहे हैं, तो ये रॉन्ग है, हमें डस्टबिन यूज़ करना चाहिए, है ना। Then देखिए use the rooms according to their work, मतलब वही काम उस रूम में करिए जिसके लिए वो रूम बना हुआ है, ठीक है, तो वैसे ही करना है। Then grow plants in and around your house, plants हमें उगाने हैं, उगाना है। Then keep Windows closed बोल रहे हैं ऑल the time, no, हमें विंडोज़ हमेशा खुली रखनी है ताकि हमें अच्छी हवा बाहर से आए। Put wire mesh on door and windows to keep flies and mosquitoes away. So wire mesh लगाए डोर्स और विंडोज़ में कि ताकि मतलब जाली लगाए जिससे कि मॉस्किटोज़ और बाकी सारे जो इंसेक्ट्स कीड़े मकोड़े थे घर में ना घुस आए। ये अच्छी बात है, हम कर सकते हैं ऐसा। Then keep your surrounding clean, हाँ ये भी करना चाहिए, ठीक है। सो ये सारी बातें हैं जो यहाँ पर कही गई है, ठीक है। और इसी के साथ हमारा वीडियो भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।